नमस्कार साथियों, Pashudhan vet care में आपका स्वागत है। मेरी साथियों से अपील है कि मेरे इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। साथियों, अगर वीडियो पसंद आए तो कमेंट अवश्य करें। साथियों, आज मैं आपके सामने एक बार फिर एक नए केस के साथ हाजिर हूँ। आप जो भैंस स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये भैंस एक Sub clinical mastitis से ग्रसित है। सबक्लिनिकल mastitis यानी कि वो थनैला रोग जिसके अंदर फिजिकल लक्षण है वो दिखाई नहीं देते हैं, यानी बाहरी तौर पर इसमें आपको अडर के अंदर कोई भी लक्षण महसूस नहीं होंगे। जब हम इसके थनों को छू कर देखते हैं, इसके अडर को छूते हैं, तो यहाँ पर आपको कोई भी कठोरता महसूस नहीं होगी, यानी कि अडर बिल्कुल सामान्य स्थिति में मिलेगा। मैं यहाँ पर देख रहा हूँ, इसका अडर महसूस कर रहा हूँ, इसका जो दूसरी तरफ का दुहाई के दूसरी तरफ, हाँ ये जो इस तरफ का जो अडर है इसके अंदर यहाँ पर प्रॉब्लम हो चुकी है, लेकिन बाहरी तौर पर देखने से इसमें किसी भी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं हुआ है। यानी कि कहने का अभिप्राय ये है कि इसका जो अयन है, इसकी जो लेवटी है वो बिल्कुल स्वस्थ दिखाई देती है, इसमें किसी प्रकार का कोई फिजिकल नुकसान नहीं हुआ है। इसमें नुकसान हुआ है तो वो सिर्फ आंतरिक नुकसान है। ये नुकसान जो अडर है, अडर के अंदर एल्वियोलाई यानी कि एल्वियोलस है, वो ऐसी ग्रंथियां होती हैं जहां पर दूध का निर्माण होता है। इन्हीं एल्वियोलस के अंदर सूजन आ जाती है। इसी सूजन की वजह से जो एल्वियोलस है, जो एल्वियोलाई है, वो सिकुड़ जाती है। उनके सिकुड़ने से दूध है वो नहीं बन पाता है, जिसकी वजह से पशु के थन के अंदर दूध की मात्रा बहुत ही ज़्यादा कम हो जाती है। दूसरे थनों के मुकाबले इस थन के अंदर दूध की मात्रा बहुत ज़्यादा कम है, यानी कि एक कप से भी बहुत कम, यानी कि आधा कप से भी कम दूध निकलने लग जाता है। जैसे जैसे इसमें बीतता है तो ये थन बिल्कुल ख़राब हो जाता है, डेड हो जाता है। तो इस तरह के थनों को देखने पर हमें बाहरी तौर पर कुछ भी मालूम नहीं होता है। जब इसका दूध निकालते हैं तो दूध का जो पीएच है वो भी सामान्य मिलता है, उसके अंदर किसी प्रकार का परिवर्तन देखने को नहीं मिलता है। दूध नहीं ना तो खट्टा होता है बल्कि सामान्य होता है। इसका विशेष लक्षण सिर्फ ये होता है कि दूध की मात्रा बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। तो ऐसी स्थिति के अंदर हम सबसे पहले एलोपैथिक ट्रीटमेंट देते हैं। ट्रीटमेंट के अंदर पशु को इंजेक्शन सेफ्ट्रिएक्सोन साढ़े छः ग्राम ओडी देते हैं, क्योंकि ये जो सेफ्ट्रिएक्सोन एंटीबायोटिक है ये ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव दोनों तरह की बैक्टीरिया को मार सकती है।
इस एंटीबायोटिक का खास गुण यह होता है कि ये अडर के कनेक्टिव टिश्यू और सिक्रेटिव टिश्यू तक बहुत अच्छी मार करती है। सिक्रेटिव टिश्यू वो टिश्यू होते हैं जहां पर दूध का निर्माण होता है। एंटीबायोटिक का रोल यही होता है कि सिक्रेटिव टिश्यू तक अगर एंटीबायोटिक पहुंच जाती है तो इसका मतलब बैक्टीरिया मर जाते हैं। तो इसके साथ साथ में हम इंजेक्शन वेटासेप्ट एच टेन एम एल इंट्रामस्कुलर ओडी देते हैं, लगातार तीन दिन के लिए देते हैं। एंटीबायोटिक भी तीन दिन के लिए देंगे। ये जो विटासेप्ट एच इंजेक्शन है ये विटामिन ए, डी, ई और एच का एक कॉम्बिनेशन है। जो विटामिन एच है वो अडर की हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है, अडर के एल्वियोलर सिस्टम के लिए बहुत अच्छा होता है। इसके साथ साथ में ये चारों जो विटामिन है वो एक अच्छे इम्यूनोमोडुलेटर की तरह कार्य करते हैं। इसके साथ में तीसरा इंजेक्शन लगाएंगे टॉपवेट एफएम या फ्लुनिक्सिन मैग्लोमाइन इंजेक्शन ट्वेंटी एम एल ओडी लगाएंगे लगातार तीन दिन तक। ये जो इंजेक्शन है फ्लुनिक्सिन मैग्लोमाइन इंजेक्शन, ये एल्वियोलर सिस्टम, एल्वियोलर डक्ट और एल्वियोलाई की इन्फ्लामेशन को कम करता है, जिसकी वजह से जो इन्फ्लामेशन हुई है वो इन्फ्लामेशन नष्ट हो जाती है और दूध का निर्माण है वो ठीक होने लगता है। लगातार तीन दिन तक ट्रीटमेंट करने के बाद पशु के दूध के अंदर बहुत अच्छा परिवर्तन देखने को मिलता है। यहाँ पर 50% पशु की जो दूध है उसके अंदर सुधार होता है। लेकिन इसके बाद में हम एंटीबायोटिक्स और ये एलोपैथिक ट्रीटमेंट बिल्कुल बंद कर देंगे और उसके बाद हम एल एलोपैथी के स्थान पर होम्योपैथी ट्रीटमेंट शुरू करेंगे, क्योंकि होम्योपैथी जो ट्रीटमेंट है वो एल्वियोलर डक्ट के ऊपर कार्य करती है, एल्वियोलाई के ऊपर कार्य करती है। होम्योपैथी ट्रीटमेंट के अंदर हम पशु को Phytolacca 200 की पोटेंसी के अंदर 10 बूंद सुबह, 10 बूंद दोपहर और 10 बूंद शाम को दिन में तीन बार देंगे। और इसके साथ साथ Silicea 200 की पोटेंसी में 10, 10 और 10 बूंद दिन में तीन बार लगातार पशु को सात से 10 दिन के लिए देंगे तो हमें वहाँ पर शत प्रतिशत रिजल्ट देखने को मिलता है और पशु बिल्कुल पूरी तरह स्वस्थ हो जाता है। तो साथियों, आज की वीडियो में इतना ही। अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो शेयर ज़रूर करें और अगली वीडियो के अंदर फिर मिलेंगे। तब तक राम राम, बाय बाय, धन्यवाद।